मुंबई में विराट कोहली ने रचा इतिहास, सचिन तेंदुलकर के सामने ही तोड़ दिया उनका महारिकॉर्ड। घायल होने के बाद भी मैदान में दौड़ते रहे विराट, शतक लगाकर कीवियों से लिया दो हज़ार उन्नीस का बदला। शतकों का पचासा लगाकर कर दिया ऐलान, इस बार वर्ल्ड कप जीतेगा हिंदुस्तान। विराट कोहली बन गए हैं शतकों के प्रधान। वर्ल्ड कप या कहें ओ डी आई में सबसे ज्यादा शतक विराट कोहली के हो चुके हैं। विराट कोहली ने सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड की बराबरी पांच नवंबर को की थी और आज पंद्रह नवंबर को उस रिकॉर्ड को ही तोड़ दिया है। जी हां, विराट कोहली के ओ डी आई में सबसे ज्यादा शतक हो चुके हैं। इससे पहले ये शतक का आंकड़ा उनचास शतक सचिन तेंदुलकर के नाम था, लेकिन पहले सेमीफाइनल में वानखेड़े में कीवियों के सामने विराट कोहली ने शतक ठोक दिया है और बता दिया है कि वो अब शतकों के प्रधान है, आने वाला वक्त उनका है और ये रिकॉर्ड शायद आने वाले सदियों में कोई तोड़ पाएगा। विराट कोहली मैदान में जब उतरे, जब rohit sharma एक वक्त में आउट हो गए थे, उनतीस गेंदों में सैंतालीस रनों की विस्फोटक पारी खेली थी, लेकिन उसके बाद वो आउट हुए। मैदान पर आए थे rohit sharma और आते जाते जाते विराट कोहली को एक मंत्र देके गए थे। उस मंत्र को ही शायद विराट कोहली ने फॉलो किया और बड़े आराम से वो कहते हैं पारी को बुनते रहे और बुनते रहे और फिर बड़ा धमाका कर दिया। कीवियों को अंदाजा नहीं था कि Shubman Gill उनसठ रनों पर वापस जाने के बाद कोई बड़ा धमाका होगा, लेकिन विराट ने शतक लगाया, श्रेयस अय्यर ने दमखम दिखाया। ये शतक विराट कोहली के लिए बहुत खास है। आज उन्होंने क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है। अब वाइड बॉल में कह सकते हैं उनसे बड़ा कोई नाम नहीं है। आपको बता दें कि इसके अलावा भी कई सारे रिकॉर्ड बनाए हैं। एक एडिशन में विराट कोहली के सबसे ज्यादा रन हो चुके हैं। इससे पहले यह कारनामा सचिन तेंदुलकर के नाम था। और आपको बता दें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी एक एडिशन में सबसे ज्यादा रन किसी के हैं तो है विराट कोहली। और साथ साथ एक रिकॉर्ड और है, I P L के एक एडिशन में किसी के सबसे ज्यादा रन है ना तो वो उसका नाम आता है विराट कोहली का। तो विराट कोहली लगातार दमखम दिखा रहे हैं और साथ साथ एक एडिशन में पचास प्लस स्कोर सबसे ज्यादा बनाने वाले खिलाड़ी भी विराट कोहली हो चुके हैं। इससे पहले सात सात बार शाकिब अल हसन और सचिन तेंदुलकर ये कारनामा कर चुके थे, लेकिन विराट कोहली इस बार आठवीं बार पचास प्लस स्कोर बना चुके हैं। तो दिखाता है विराट कोहली लगातार दमखम दिखा रहे हैं और टीम इंडिया को चैंपियन बनाने के लिए भरकस प्रयास कर रहे हैं।
विराट कोहली ने तो शतक लगाया ही, साथ साथ Shubman Gill और के एल राहुल ने भी दमखम दिखाया। बात करेंगे श्रेयस अय्यर की, तो श्रेयस अय्यर ने खेली सत्तर गेंदों में एक सौ पांच रनों की पारी और इस दरमियान उनके बल्ले से आठ छक्के चार चौके निकले। ये दिखाता है कि श्रेयस अय्यर अपने मैदान के राजा हैं। अगर बात करें के एल राहुल की, तो के एल राहुल ने बीस गेंदों में बनाए उनतालीस रन, इस दरमियान पांच चौके और दो छक्के लगाए। इसके साथ साथ टीम इंडिया ने पचास ओवर में चार विकेट खोकर तीन सौ सत्तानवे रन बना लिए हैं। अगर Shubman Gill की बात करें तो रिटायर्ड हट होने के बाद दोबारा वापस आए और एक रन बनाए। उन्होंने छियासठ गेंदों में अस्सी रनों की बेहतरीन पारी खेली। इस तरह अब न्यूजीलैंड टीम को तीन सौ अट्ठानवे रन बनाने होंगे जीत के लिए। तो फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या भारतीय गेंदबाजी के सामने ये लक्ष्य भेद पाना आसान है या नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब करना, पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना।